नमस्कार, निशा मधुलिका डॉट कॉम में आपका स्वागत है। आज हम चूड़ा मटर बनाएँगे। ये बनारस की रेसिपी है। कम तेल में छटपट बन जाती है, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो शुरू करते हैं बनाना। ये हमने दो कप पोहे लिए हैं, फ्लैटेंड राइस भी बोलते हैं इन्हें। और ये मीडियम साइज़ का पोहा है, एक तो बहुत मोटा आता है और एक आता है बहुत पतला, तो वो हमें नहीं लेना होता इसे बनाने के लिए। ये मीडियम फ्लैटेंड राइस लेने होते हैं। तो इन्हें हम पहले वॉश करेंगे। पानी डाल देंगे, पानी में ये डूबने चाहिए और इन्हें अच्छे तरीके से धो लेते हैं। इसका पानी हटा देंगे। एक बार वॉश हो गया। इनमें बहुत देर तक पानी डाल के नहीं रखना है, बस हमने एक बार पानी डाला, निकाल दिया। इसी तरीके से दोबारा भी हमने पानी डाला और निकाल देंगे। नीचे जो पानी बचा है, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं रहना चाहिए, वरना हमारे पोहे मैशी हो जाते हैं। तो ये पानी हम इस तरीके से हटा देंगे। ये जो पोहा है हमारा, हम देखेंगे कि नीचे बिल्कुल पानी नहीं है और है तो एक आध चम्मच, वो हमें यूज हो जाएगा। चूड़ा वॉश हो गया, इसे थोड़ा सा चला देते हैं और 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे फूलने के लिए। और जब तक हमारा ये चूड़ा फूल कर तैयार होगा तब तक हम कढ़ाई में दूसरी चीज़ें पका लेंगे। इसमें डाल देंगे हम 2-3 टेबल स्पून तेल। तो ये हैं 10-12 काजू कटे हुए। सबसे पहले हम इन्हें भून लेंगे। इन्हें मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे और हल्का सा गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं। ये गोल्डन ब्राउन हो गए। तेल हमारा गरम है, इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच जीरा। हल्का सा भून लेते हैं इसे। और ये आधा इंच अदरक का टुकड़ा एकदम बारीक कटा हुआ, और ये एक हरी मिर्च बारीक कटी हुई। मिर्च अगर ज़्यादा पसंद है तो आप थोड़ी सी ज़्यादा भी ले सकते हैं। हल्का सा भून लेते हैं इन्हें। और आधा पिंच हींग और ये एक कप मटर के दाने। इसमें डाल देंगे हम चौथाई कप पानी। इसे ढककर तीन मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे और फ्लेम लो मीडियम रखेंगे। तीन मिनट हो गए, मटर को चेक करते हैं।
अभी मटर उतनी नरम नहीं हुई है तो थोड़ा हम इसे दो मिनट और पकाते हैं। दो मिनट और पका लिया हमने इसे। अभी हमारी मटर एकदम सॉफ्ट हो गई है। अब हम डालते हैं इसमें मसाले। एक छोटी चम्मच नमक, ये नमक मटर और चूड़ा दोनों के लिए है, और एक छोटी चम्मच चीनी, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच क्रश्ड काली मिर्च। और अब ये चूड़ा आप देखेंगे इसे मिला रहे हैं हम, कितना अलग-अलग अच्छा सा फूल कर तैयार हुआ है ये। मिक्स करते हैं। अच्छे से मिक्सिंग के बाद डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा धनिया और आधा नींबू का रस और थोड़े से काजू मिला देते हैं। तो ये हमारा चूड़ा मटर तैयार हो गया। इसे सर्व कर लेते हैं। चूड़ा मटर सर्व करने के लिए तैयार है। बहुत ही टेस्टी बना है। इसके ऊपर थोड़े से काजू डालकर गार्निश कर देते हैं। थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देते हैं और ये नींबू के टुकड़े लगा देते हैं। इसे बनाना तो बहुत आसान है, लेकिन चूड़ा को धोते समय थोड़ा ध्यान रखना है। आप इसे दो बार वॉश करें, लेकिन उसके अंदर पानी नहीं छोड़ना है, पानी सारा निकाल देना है। और दो चार मिनट के बाद में एक बार उसे चला देना है। बहुत ही अच्छा चूड़ा फूल कर तैयार हो जाएगा। और बाकी तो सब आसान है। तो आप ये चूड़ा मटर ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। और मुझे ये भी बताइए कि मुझे आपके लिए कौन सी नई रेसिपी बनानी है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।